जय मसीह की। मसीह परिवार वचन जीवन कार्यक्रम में आप सभी को हम स्वागत करते हैं और धन्यवाद देते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए। ये याद रखना, वचन ही जीवन है, जीवन ही वचन है, क्योंकि बिना वचन के परमेश्वर को हम प्रसन्न नहीं कर सकते हैं। इसीलिए हमें वचन की जरूरत है ताकि उसके वचन को द्वारा हम मसीह को या परमेश्वर को हम प्रसन्न कर सकते हैं। ये बहुत सही तरीके से हम बतला सकते हैं कि जब हमें किसी को पसंद, प्रस-, प्रसन्न करना है तो हम उसके चाहत को जानते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि जब हमें अपने पत्नियों को प्रसन्न करना है तो हमें उसके जो कपड़े का रंग जो वो ल-, प-, पसंद करते हैं पादरी, उसे हमें जानना है ताकि हमें उसका जो कपड़े का रंग है उसे हम लेकर दे सकते हैं। या हम उससे जो भोजन वो चाहते हैं ना, शायद वो लोलो पसंद करते हैं या चॉपसई पसंद करते हैं या पसंद करते हैं, ताकि जब हम उसको लेकर जाए किसी रेस्टोरेंट को या जहां पर भोजन मिलता है तो हम उसके लिए ओडा कर सकते हैं और ये कह सकते हैं उससे, वो जब देखेगा ओ यही तो मुझे चाहिए था, क्या करते हैं हम उसे प्रसन्न करते हैं। उसी प्रकार से अगर हमें परमेश्वर को प्रसन्न करना है प्यारे लोग, तो हमें उसका वचन को जानना है, क्योंकि जब हम परमेश्वर के सामने आते हैं तो हम उसके वचन ही के द्वारा उसके सामने आते हैं। हम अपने बातों को लेकर आ सकते हैं, परमेश्वर कभी नहीं पसंद होगा। हम अपने तरीके से उसे बातें करेंगे तो परमेश्वर सिर्फ हमें देखेगा कि ये क्या कह रहा है, क्योंकि परमेश्वर अपने वचन को दिया है हमें और वो कहता है कि मेरे वचन को जान ले मेरे बेटे मेरे बेटियां, ताकि जब तुम मेरे सामने आओगे मेरे वचन के द्वारा, वो वचन तुम्हारे जीवन में कार्य को करेगा। तो जैसे हम सीख रहे हैं, जो हमारे विषा-, विषय है जो वो है परमेश्वर बना इंसान, यानी कि परमेश्वर जो आत्मा है वो अपने पुत्र को प्रभु यीशु मसीह को वो दे, देह को दिया, वो देहधारी होकर जन्म लिया। और हम ये देखते हैं कि परमेश्वर को देहधारी होकर जन्म लेना पड़ा ताकि वो मनुष्य के साथ में सर्वदा के लिए, अ, संगति बना सके, मेल मिलाप रख सके। तो हम ये कह सकते हैं कि परमेश्वर खुद वो, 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 वो जो, अ, सेक्रीफाइस जो था वो अपने लिए किया था। क्यों, कैसे किया कि वो स्वर्ग छोड़कर अपने बेटे को कहा कि तू स्वर्ग छोड़कर तू मनुष्य रूप धारण कर कर मनुष्य के साथ में रहे। और हम ये भी देखते हैं कि सिर्फ यीशु मसीह 30 और 3 साल, अ, संसार में आकर वो मनुष्य रूप लेकर या देहधारी होकर सिर्फ उतने दिन तक नहीं रहा। आज भी परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह अपने पिता के दाहिने हाथ पर बैठे हुए हैं और वो महिमा का जो शरीर लेकर बैठे हैं, वो हमें और आपको परमेश्वर के साथ में या उसके साथ में क-, अ, दिखलाता है कि मैं मनुष्य बनकर गया और मैं मनुष्य के विषय में जानता हूं। तो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पादरी जो कुछ वचनों को हम लोगों को बतलाएगा और पढ़ेगा हमारे लिए।
सही है पादरी, इसे आप इस विषय में बातें करते कि दुनिया में आत्मिक मृत्यु के प्रवेश के समय से लेकर उनके जन्म तक परमेश्वर देह धारण की दिशा में काम कर रहा था और बार-बार मसीह के जाने मात्र ले मृत्यु और पुनरुत्थान का वादा करता था।
हम्म। आमीन।
तो हम जैसे इसके बारे में कहते हैं पादरी, अगर हम जो भी हमारे भाई बहन अगर सुनना है में आते हैं और जानते हैं, जानना चाहते हैं कि किस तरह से आ, उसके मृत्यु से दूसरे जन्म तक क्या क्या हुआ और उसके जो उस उसके दुख, उसके ऊपर जो दुख था जो उसने सहा, अगर हम उसके विषय में और जानना चाहते हैं तो जेनेसिस में पढ़ सकते हैं। और जैसे हम आ, भजन संहिता जो साम्स अगर हम पढ़ते हैं तो 21 आ, में कुछ इस प्रकार है पादरी, जैसे हम एक से आठ तक पढ़ेंगे कि आ, हे यहोवा, तेरी सामर्थ से राजा आनंदित होगा और तेरे किए हुए उद्धार से वह अति मगन होगा। तूने उसके मनोरथ को पूरा किया है और उसके मुंह की विनती को तूने स्वीकार नहीं किया, क्योंकि तू उत्तम आशीषों आशीषें देता हुआ उससे मिलता है और तू उसके सिर पर कुंदन का मुकुट पहनाता है। उसने तुझसे जीवन मांगा और तूने उसे जीवन दान दिया। तूने उसको युगान युग का जीवन दिया। तेरे उद्धार के कारण उसकी महिमा अधिक है। तू उसको वैभव और ऐश्वर्य से अद्भुत कर देता है, क्योंकि तूने उसको सर्वदा सर्वदा के लिए आशीष किया है। अपने सम्मुख उसको हर्ष और आनंद से भर देता है, क्योंकि राजा का भरोसा यहोवा के ऊपर है और परम प्रधान की करुणा से वह कभी नहीं टलने का। तेरा हाथ तेरे सब शत्रुओं को ढूंढ निकालेगा, तेरा दाहिना हाथ तेरे सब बैरियों का पता लगाएगा।
पादरी, अगर आप साम्स 22 1 से 8 ले पढ़ दें।
हे मेरे परमेश्वर, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? तू मेरी पुकार से और मेरी सहायता करने से क्यों दूर रहता है? तेरा उद्धार कहाँ है? हे मेरे परमेश्वर, मैं दिन को पुकारता हूँ परंतु तू उत्तर नहीं देता, और रात को भी मैं चुप नहीं रहता, परंतु तू जो इज़राइल की स्थिति में सिंहासन पर विराजमान है, तू जो पवित्र है, हमारे पूरकता तुझी पर भरोसा रखते हैं।
वे भरोसा रखते थे और तू उन्हें छुड़ाता था। उन्होंने तेरी दुहाई दी और तूने उनको छुड़ाया। वे तुझी पर भरोसा रखते थे और कभी लज्जित ना हुए। परंतु मैं तो कीड़ा हूँ, मनुष्य नहीं। मनुष्य में मेरी नाम धराई है और लोगों में मेरा अपमान होता है। वे सब जो मुझे देखते हैं मेरा ठट्टा करते हैं और ओठ निकन बिचकाते हैं और यह कहते हुए सिर हिलाते हैं, अपने को यहोवा के वश में कर दे, वही उसको छुड़ाएगा, वह उसको उबारे क्योंकि वह उससे प्रसन्न है।
आमीन। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो दुख से पर, अ, यीशु मसीह गुजर, गुजरेगा, वो साम्स में लिखा है, दाऊद जो कहता है वो बतलाता है कि जो दुख से वो गुजरेगा। और हम देखते हैं पादरी, आगे बढ़ने से पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब प्रभु यीशु मसीह, आ, क्रूस पर था, उसने पुकार कर कहा कि हे मेरे पिता, क्यों मुझे आपने न, न, निका-, नकार दिया है, या का क्यों मुझे आपने छोड़ दिया है। वो दुख लगता है कि एक पिता और, अ, जो, जो बेटा था वो अपने पिता को देखा कि उसने उस समय पर उसे छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि यीशु जब वो क्रूस पर थे पादरी साहब, वो संसार के पाप लेकर थे। और हम ये कह सकते हैं कि, आ, जैसे कहते हैं कि परमेश्वर का जो निगाह अपने बेटे के ऊपर सर्वदा रहता था, लेकिन उस समय पर परमेश्वर ने अपने निगाह को अपने बेटे से हटाकर मनुष्य की ओर लगाया, क्योंकि यीशु उद्धार का रास्ता था।
सही है पादरी। फिर हम देखते हैं कि जो, आ, दूसरा जो है उसकी मृत्यु और उसका गाड़ा जाना।
गाड़ा
और फिर हम इसे हम पढ़ते हैं, आ, डैनियल की पुस्तक में कुछ इस प्रकार है पादरी, आ, 9:26 में हम देखते हैं कि किस तरह से ये भविष्यवाणी की गई और किस तरह से इसमें लिखा गया कि, आ, उसका जो मृत्यु और उसके, आ, गाड़ा जाना।
926।
9:26 उन 62 सप्ताहों के बीतने पर अभिषिक्त पुरुष काटा जाएगा और उसके हाथ कुछ ना लगेगा और आने वाले प्रधान की प्रजा नगर और पवित्र स्थान को नष्ट तो करेगी, परंतु उस प्रधान का अंत ऐसा होगा जैसा बाढ़ से होता है, तो भी उसके अंत तक लड़ाई होती रहेगी, क्योंकि उसका उजड़ जाना निश्चय ठान लिया गया था।
यह हम देखते हैं पादरी कि किस तरह से इसे जो डेनियल की किताब में लिखा है कि जब उसकी मृत्यु हुई और उसका गाड़ा जाना सही तरह से हमें बतलाता है। और फिर हम आगे जैसे बढ़ते हैं तो उसका जो जो पुरान स्थान था वो किस तरह का था, और फिर जो रिजरेक्शन हम कहते हैं वो भी हम, अगर हम भजन संहिता में पढ़ें तो वो कुछ इस प्रकार है पादरी की।
साम 17:15 में मिलते हैं हमें ना,
17:15, परंतु मैं तो धर्मी होकर तेरे मुख का दर्शन करूँगा, जब मैं जाऊँगा तब तेरे स्वरूप से संतुष्ट होऊँगा। ये भी किस अच्छी तरह से हमें बतलाता है कि आ, किस तरह से उसने ये कहा कि जब मैं जाऊंगा और तब तेरे स्वरूप से संतुष्ट रहूँगा। फिर अगर हम देखें तो दूसरा है जो उसका स्वर्ग, स्वर्ग हरण जिसे हम कहते हैं असेशन, और वो भी अगर हम पढ़ें हमें मिलेगा भजन संहिता में। वो बहुत लंबी है, पादरी अगर हम पढ़ते हैं तो बहुत समय लगेगा। अगर हम ये चाहते हैं कि जो भी ये सुनते हैं वो जिस जितने भी जगह हम गए हैं उसे पढ़ें और वे अच्छी तरह से जानेंगे कि किस तरह से किस किस जगह पर हमारे मसीहा के बारे में कहा गया है कि किस तरह से उसने दुख उठाया, फिर उसकी मृत्यु और उसके गाड़े जाने का समय, और फिर उसका पुनरुत्थान, और फिर उनकी भविष्य की विजय, किस तरह से उसने हर एक चीज़ पर विजय पाए, उसे भी अगर हम पढ़ें तो ये हमें भी बहुत ही जगह पर मिलेगा। जैसे यशायाह पढ़ेंगे, डेनियल पढ़ेंगे और होशाया, मीका, सभी सभी जगह पर अगर हम इसके बारे में जाने पाते तो ये, हाँ, अगर हम इसके पढ़ेंगे तो ये हमें बहुत ही अच्छा तरह, अच्छा, अच्छी तरह से बतलाएगा कि किस तरह से उसकी जो भविष्य की विजय की बातें होती है और जो हमें बतलाता है कि किस तरह उसने हर एक चीज़ पर विजय पाई। और वो हर एक चीज़ क्या है, वो हर एक चीज़ जो हमारे लिए, हर एक इंसान के लिए जो सृष्टि पर है, हर एक चीज़ पर उसने विजय पाकर आज हमें हर एक पाप से जो उसने हमें मुक्त किया है।
आमीन। तो यहाँ पर हमें दृष्टि देता है कि परम-, यीशु मसीह का जन्म हुआ, वो देहधारी रूप से जन्म हुआ। फिर हमें दिखलाता है कि वो जो सजा को सहा हमारे लिए, वो कितना दुख के द्वारा वो गुजरा ले, और उसके बाद में फिर उसे गाड़ा गया, उसका जब मृत्यु हुआ जो गाड़ा गया, फिर उसके बाद में वो जी उठा, वो जी उठा, जी उठा और वो जी उठने का सामर्थ्य मनुष्य को दिया कि उसके द्वारा हम जीते हैं, और वही हमारा जो उद्धारकर्ता बना, ये हम ये कह सकते हैं, विजेता देकर उद्धारकर्ता बना। तो हम आगे बढ़ते हैं पादरी, और उसके विषय में भी हम देखते हैं कि सदा के लिए संगति इस जैसे मैंने शुरुआत में कहा था कि परमेश्वर देहदारी होना, परमेश्वर को देहदारी होना पड़ा कि उसके द्वारा वो लोगों के साथ में, मनुष्य के साथ में सदा के लिए वो संगति बना सके।
सही है पादरी, जैसे हम यहाँ अगर हम यहाँ देखें और ध्यान देते हैं कि जब मसीह देहधारण में मनुष्य बने तो वे अनंत काल के लिए मनुष्य बन गए। उसने मानवता की 33 वर्ष जो 33 इयर्स तक पहने जाने वाले वस्त्र के रूप में नहीं माना और फिर उसे उतार कर अलग कर दिया, लेकिन वह हमेशा के लिए मनुष्य बनने के लिए मनुष्य बन गया। और आज वो पिता के दाहिने हाथ पर देवधारण परम परमाणु रूप से स्वर्ग में एक मनुष्य है। क्योंकि जैसा अगर हम पढ़ें फर्स्ट तिमोथी 2:5 में पादरी कुछ हाँ, है कि क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्य के बीच में भी एक ही बीचवई है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है, वो कुछ इस तरह से पादरी की स्वयं मनुष्य जो है वो मसीहा खुद ही है। और फिर आगे क्या है पादरी की जैसे हम देखेंगे कि परमेश्वर की छवि में जो मनुष्य है वो क्या तथ्य यह है कि देवता और मानवता के लिए अनंत काल के लिए एक व्यक्ति में एकजुट होना संभव था। पिता परमेश्वर की योजना में परम व्यक्ति के स्थान पर प्रकट करता है। उसने मनुष्य को अपनी छवि में बनाया था जो स्वयं से केवल एक छाया कम था। जिसे अगर हम पढ़ें इसके बारे में पादरी आ, तो हमें और भी आ, जान लेंगे कि ये किताब क्या कहता है जेनेसिस 1:26 में। फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पंछियों और घरेलू पशुओं और सारी पृथ्वी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं अधिकार रखें।
आमीन।
तो यह हम देखते हैं कि किस तरह परमेश्वर ने हर एक चीज़ पर आ, हमें अधिकार दिया कि मनुष्य को लगभग जो परमेश्वर के समान बनाया गया था कि परमेश्वर और मनुष्य के लिए एक व्यक्ति में सदा के लिए एकजुट होना संभव हो गया था। यह संभव था कि परमेश्वर और मनुष्य एक हो जाएं और वो हम एक ही तरीके से एक हो सकते हैं, आ, सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के द्वारा। जो एक संगति में अगर हम उसके साथ हैं तो उसी संगति में हम अपने पिता परमेश्वर से भी मेल मिलाप कर सकते हैं। सही रूप से जैसे कहा जाता है कि यीशु मसीह के द्वारा हम अपने पिता के पास पहुंच जा सकते हैं।
आमीन। हम देखते हैं जो जेनेसिस वन और ट्वेंटी सिक्स जैसे आपने पादरी पढ़ा, यहाँ पर परमेश्वर ने सारे सृष्टि की रचना किया, सभी चीजों को बनाया जो एक मनुष्य को जरूरत पड़ेगा वो बनाया, क्योंकि परमेश्वर जो भी कुछ करता है वो योजना के द्वारा उसने योजना को बनाया और वो जानता था कि मैं मनुष्य को बनाऊंगा और जिससे हम वार्तालाप करेंगे। इसीलिए यहाँ पर कहता है कि परमेश्वर कहता है कि हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार या अपने तरह से बनाए।
स्वरूप में।
यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि पहला जो, जो मनुष्य था आदम को परमेश्वर ने इस प्रकार से बनाया जैसे खुद परमेश्वर था। परमेश्वर कैसा था? वो जो कहता था वो होता था, क्योंकि परमेश्वर ने सृष्टि का जो रचना किया था वो कह कर किया। तो वो मनुष्य को जब बनाया तो वो चाहता था कि मनुष्य उसी तरह से अपने जीवन को व्यतीत करे। और फिर मनुष्य पवित्र था तो परमेश्वर पवित्र था तो परमेश्वर ने मनुष्य को भी पवित्रता में बनाया कि अपने जीवन को पवित्रता में व्यतीत करे। और हम ये कह सकते हैं कि जो परमेश्वर था वो पहला आदम जो मनुष्य था वही था। लेकिन हम देखते हैं कि उसके बाद में जब वही मनुष्य परमेश्वर के विरोध में आया, वो परमेश्वर के स्वरूप छोड़कर शैतान की स्वरूप ले लिया। शैतान जो शुरुआत से जो झूठा था, मनुष्य झूठा बना। शुरुआत से वो परमेश्वर के विरोध में आया, मनुष्य भी परमेश्वर के विरोध में आता है। आज भी हम देखते हैं कि जो शैतान का जो गुण है वो मृत्यु, जो आत्मिक रूप से मरे हुए लोग हैं उसमें वो गुण है। इसीलिए जो, जो विषय में हम बातें कर रहे थे पादरी कि परमेश्वर को मनुष्य बनना पड़ा ताकि वो मनुष्य को छुटकारा दे सके और मनुष्य को फिर से उस स्थान पर लेकर आए जो परमेश्वर ने आदम को बनाया था, उस स्थान को लेकर आए। आज हम ये कह सकते हैं पादरी, हम जानते हैं कि परमेश्वर ने हमारे जो आत्मा है, मनुष्य का आत्मा, ये भी हमें जानना बहुत जरूरी है कि मनुष्य जो तीन भाग में है, आत्मा, मन और शरीर, जो तीन भाग्य है। परमेश्वर आज प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमारा जो आत्मा है पूरे उसी तरीके से कर देता है जैसे परमेश्वर है। यानी कि इसीलिए वो कहता है कि मनुष्य को आत्मिक रूप से जीना है, ना तो शारीरिक रूप से। इसीलिए परमेश्वर ने मनुष्य को बचाने के लिए अपने इकलौता पुत्र को देहधारी बनाकर संसार में भेजा ताकि मनुष्य जो है फिर से आत्मिक रूप से जन्म ले या वो उस तरह से हो जाए जैसे जेनेसिस 1:26 में लिखा था, यानी कि मनुष्य को वो फिर से जन्म देता है जो आत्मिक रूप से, और फिर से उसे उस स्थान पर लेकर आता है। मनुष्य ने, परमेश्वर ने मनुष्य को एक कार्य को दिया और वो कार्य ये था जो हम रोमन्स के किताब में 12 में देखते हैं, 12 और 2 में, कि हमारा जो मन है उसे हमें परमेश्वर के वचन से बदली करना है, ताकि हमारा जो मन है जिससे हम विचार करते हैं, जिससे हम आ, आ, जो निर्णय को बनाता है उसको हम करते हैं, ताकि हमारा जो मन है वो जो हमारे आत्मा में हो गया उसकी तरह हो जाए पूरे तौर से। और जो आत्मा में हुआ क्या कि हम परमेश्वर के समान या परमेश्वर की रूप में फिर से बन गए। और वो हमें जानना बहुत जरूरी है कि परमेश्वर ने हमें उस स्थान को लेकर आए। किसको? जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है और उसे अनंत जीवन को मिला है। पादरी, ये ये हमें जानना बहुत जरूरी है, या जो लोग हैं या हमें जानना है, जो मसीह को अपनाते हैं, हम कोई सरल जीवन को नहीं जीते हैं या हम उस तरह से, से जीवन को नहीं जी सकते जहां हम पुराने जीवन को जीते थे। हमारा जो जीवन है वो नया हो गया है। हम जो जीवन जीते हैं वो प्रभु यीशु मसीह का धार्मिकता में अपने जीवन को जीते हैं। जैसे धर्मशास्त्र कहता है कि पुरानी बातें बीत गई, अब सब नया हो गया है, और जितना भी चीज नया हुआ है वो परमेश्वर के द्वारा हमें मिला। पादरी, मैं ये उत्तेजित करना चाहता हूं हर एक लोगों को जो सुनते हैं, ये जान लीजिए मेरे प्यारे भाई और बहनों कि परमेश्वर ने हमें और आपको बचाने के लिए अपना इकलौता पुत्र को नहीं छोड़ा, वो उसे दिया ताकि वही पुत्र, जैसे हमने देखा कि वही पुत्र इस संसार में है, वो दुख को सहा, वो मृत्यु को लिया, उसे गाड़ा गया, कब्र में गाड़ा गया। लेकिन वो ये भी हम कह सकते हैं, कह सकते हैं या हुआ है कि यीशु हमारे स्थान को लेकर नरक में गया, जहां पर शैतान का जगह था, वो स्थान को गया और उसने हमारे जो दाम था उसे भर दिया, हमारा जो सजा था उसे भर दिया, और तीसरे दिन बाद वो जी उठा। पादरी साहब, वो जीवित हुआ और वो जीवित सामर्थ को हमें और आपको दे दिया ताकि उस जीवित सामर्थ को हम जी सके। हम जब उस पर विश्वास लेकर आते हैं, आपको देखना है प्यारे लोग, आज आज के बाद में ये देखना है कि परमेश्वर ने जब उसने कहा, पादरी अगर आप फिर से पढ़े, इसे आपको देखना है, जेनेसिस 1:26, इस, इसको आप देखना है। आप जाकर इस जो ये जो स्क्रिप्चर है आप लेकर इसे आप ध्यान दीजिए, इसे आप मेडिटेट कीजिए जब तक ये आपके हृदय में जाकर जम ना जाए।
फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी ही समानता में बनाएं और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पंछियों और घरेली, घरेलू पशुओं और सारी पृथ्वी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं अधिकार रखें।
हम ये कहना चाहते हैं पादरी साहब कि परमेश्वर ने जो अधिकार आदम को दिया और आदम ने उस अधिकार को शैतान के बहकावे में आकर या शैतान के बातें सुनकर उसे खो दिया, आज मैं ये कहना चाहता हूं कि ये अधिकार मसीह व्यक्तियों को फिर से मिला है जो यीशु मसीह को अपनाया है यीशु मसीह के द्वारा। आज परमेश्वर हमसे ये कहना चाहता है कि हम मछलियों पर अधिकार रख सकते हैं। जैसे आ, देखते हैं कि यीशु दिखलाया कि जब उसे टैक्स भरना था और उसने पतरस से क्या कहा कि जाओ जो पहला मछली है उसे मारो और उसके मुंह खोलना, उसमें आपको जो कोइन मिलेगा वो तुम्हारे और हमारे लिए वो दाम को भरेगा। और फिर हम देखते हैं कि जब उसने आ, पतरस से कहा कि जब तुम अपना जो जाल है वो इस ओर गिराए, क्योंकि पर यीशु मसीह अधिकार रखते थे मछलियों पर, इसीलिए वो मछली जो आया, वो जो रात भर इन लोगों ने मछली मारा नहीं मिला, लेकिन एक शब्द के द्वारा वो मिला उन लोगों को, जो, जो उन लोगों का जो जाल था वो टूटने पर आए। प्यारे लोग, इसे आपको देखना है, इसे आपको देखना है और जानना है, पहचानना है कि जब आपने यीशु मसीह को अपनाया, परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा आपको अधिकार को दिया। और आप जब अपने जीवन में अधिकार लेते हैं, शैतान के ऊपर अधिकार लो, क्योंकि यीशु मसीह ने शैतान को अपने पैरों के तले कुचला है और वो विजेता पाया है और वो विजेता हमें और आपको दे दिया है। आज हमें नीची जिंदगी नहीं गुजारना है, आज हमें रो रो कर अपनी जिंदगी को नहीं गुजारना, आज हमें गरीबता में अपने जिंदगी को नहीं गुजारना, आज हमें बीमारी में अपनी जिंदगी को नहीं गुजारना। क्यों हम गुजारते हैं? क्योंकि इस सच्चाई को हम नहीं जानते हैं। इस सच्चाई को जब हम जान लेंगे प्यारे लोग कि परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा फिर से हमें वो अधिकार को दिया है जो अधिकार उसने आदम को दिया था जब पाप करने से पहले। आज वो अधिकार आपके पास है, आज वो अधिकार हमारे पास है। पादरी साहब, हम जैसे यहाँ पर समाप्त करते हैं, हम, हम जानते हैं, हम ये विश्वास करते हैं कि आज जो लोग ये जो, अ, इसके विषय में, जो परमेश्वर बना इंसान के विषय में अगर आप तीनों, अ, जो भाग है अगर आप देखेंगे, जरूर आपको ये उत्तेजित करेगा कि आप परमेश्वर के अधिकार लेकर इस पृथ्वी पर जी सकते हो।
सही है पादरी जी, से आपने हमने इस विषय में बातें किया तो हमें ये जानना बहुत अवश्य है कि हम पर किसी भी समय या किसी भी जगह पर किसी तरह की कलंक लगने से पहले हमें ये उस दृष्टि को देखना है पादरी की जैसे आ, मसीहा पर कितने बोझ पड़े थे, किस तरह से उसने अब दर्द, हर एक दर्द को सहा था।
अगर हम उस दृष्टि को देखें और उसके अपने अंदर लें और उसके विषय में जानें कि किस तरह से प्रभु यीशु ने हमारे हर एक दुख को लिया और ह-, अप-, हमारे हर एक कलंक को अपने ऊपर लिया और अपने अंदर उसे लें और विश्वास करें कि जो कुछ भी हमारे यीशु मसीह ने सहा है एक देहधारी के रूप में आकर, जैसे हमने शुरुआत से कहा था, तो हमें विश्वास है पादरी कि हम किसी भी तरह से दोषी नहीं ठहराएँगे या किसी भी तरह से हमारे अंदर कोई चोट नहीं आएगी या हम किसी तरह के दबाव में नहीं रहेंगे, ना किसी तरह की हम पर कोई बीमारी की ऐसा दबाव आएगा कि हम उसके बारे में सोचें कि हम कैसे इससे इनसे निपट सकते हैं। क्योंकि जैसे हमने कहा और आपने अच्छी तरह से समझाया सुनने वालों को कि एक मसीहा जो देहधारण रूप लेकर आया, वो हमारे लिए परमेश्वर ने उसे भेजा कि हमारे ही पापों को वो अपने ऊपर लेकर अपने ही आप को कुर्बान किया।
आमीन। तो क्यों ना हम प्रार्थना करें और समाप्त को करें। आ, स्वर्गीय पिता, हम आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें उस अधिकार को फिर से दिया जो अधिकार आपने आदम को दिया, और वो अधिकार आदम को लेकर अपने जो उसके पीढ़ी से पीढ़ी लोग थे उसे लेकर चलना था, लेकिन गलती करने के कारण से वो अधिकार छीन लिया गया। लेकिन आज हम खुशहाली को मनाते हैं और आपको धन्यवाद देते हैं पिता कि यीशु मसीह के द्वारा आपने उस अधिकार को वापस हम मनुष्य को दिया कि जो कोई यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं वो नाश नहीं होते हैं, अनंत जीवन को प्राप्त करते हैं और आपका अधिकार लेकर चलते हैं। तो होने दीजिए या परमेश्वर कि आपका जो वचन है, आपका जो, जो, जो शब्द है, जैसे आपने कहा कि यीशु के कोड़े खाने से हमें चंगाई को मिलता है, होने दीजिए कि आज हम उस बीमारी पर अधिकार लेते हैं यीशु के नाम से कि जितने भी लोग शरीर में पीड़ित है आज, वो पूरे तौर से चंगाई को प्राप्त करे यीशु के नाम से और अपने जीवन को खुशहाली से बिताए। धन्यवाद देते हैं परमेश्वर आपको यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आपने प्रभु यीशु मसीह का वचन सुना है और प्रभु यीशु मसीह ये भी कहता है कि मार्ग सत्य जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा आप पिता के पास नहीं जा सकते हो या पिता से मिल नहीं सकते हो। तो प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में आप ग्रहण करना चाहते हो, उसको अपने जीवन में लेना चाहते हो ताकि आप उद्धार पा सकते हो, क्योंकि ये भी कहता है वचन कि जब आप अपने मुख से कहते हो कि प्रभु यीशु मसीह, परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह को जिलाया है और अपने हृदय में इन बातों को विश्वास करते हो तो आप उद्धार को पाते हो। तो अगर आप अपने जीवन को प्रभु यीशु मसीह के देना चाहते हो और पवित्र आत्मा को अपने जीवन में लेना चाहते हो तो मेरे बाद में इस प्रार्थना को आप कीजिए। कहिए, स्वर्ग पिता, मैं विश्वास करता हूं यीशु मसीह प्रभु है, जो क्रूस पर अपना प्राण दे दिया और पिता आपने तीसरे दिन बाद उसे फिर से जिलाया है, मुझे पाप से क्षमा करने के लिए। प्रभु यीशु मसीह, मैं आपको अपना जीवन का प्रभु बनाता हूं। आज से मैं आपके मार्ग में चलूंगा, आज से मैं आपके सेवा करूंगा। मैं प्रार्थना करता हूं कि मुझे पवित्र आत्मा से भर दीजिए, जो मेरे जीवन के हर एक दिन को आपके मार्ग में चलाएगा। यीशु मसीह के नाम से मैं यह प्रार्थना करता हूं, आमीन। अगर आपने इस प्रार्थना को किया है पहली बार, तो जरूर आप हमें संपर्क कीजिए ताकि हम आपको वचन जीवन में आगे बढ़ने के लिए सिखला सके। और आपको हम धन्यवाद देना चाहते हैं हमारे साथ में शामिल होने के लिए आज। और अगले मिलने तक ये याद रखना कि स्वर्ग पिता जो विश्वास योग्य है वो आपसे प्रेम रखता है, प्रभु यीशु मसीह भी जो विश्वास योग्य है वो आपसे प्रेम रखता है। यहाँ JCLM में हम लोग आपसे प्रेम रखते हैं, आपके लिए प्रार्थना करते हैं और यीशु मसीह ही प्रभु है। Bye bye.
Learn more from God's Word and send us your prayer request by visiting our website www.jclm.org, or you can like our Facebook page, Jesus Christ is Lord Ministries, to keep up with the Now Word of the Lord for the season. Follow us on Instagram, JCLM Fiji. Better still, subscribe to our YouTube channel, JCLM Fiji, to receive the latest teaching of God from the ministry.